नमस्ते दोस्तों, Technical King में आपका स्वागत है। आज हम Unboxing करने जा रहे हैं MarQ कंपनी का फुल्ली ऑटोमेटिक washing machine. ये washing machine दोस्तों हमने खरीदा था फ्लिपकार्ट वेबसाइट से 6845 रुपए का, जब इसमें ऑफर था 10 + 10% का डिस्काउंट। एक्चुअली इसका प्राइस उस टाइम में था 8450 रुपए। और अभी ये जो वीडियो देख रहे हैं ये हमारा ही मशीन का Unboxing करने के बाद का धुलता हुआ मशीन का वीडियो है। तो चलिए आइए Unboxing करते हैं MarQ कंपनी का फुल्ली ऑटोमेटिक washing machine. तो दोस्तों बॉक्स हमारा घर के अंदर आ गया है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कुछ सेफ्टी सिंबल्स है। यहाँ पे नाजुक लिखा हुआ है, फ्रेजाइल मटेरियल है क्योंकि बहुत नाजुक सा चीज है ये। पीछे की साइड में देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ इनोवॉश, MarQ कंपनी का ऊपर में लोगो है, बैक साइड का यहाँ पे सिंबल है और यहाँ पे कुछ छोटा सा फीचर्स लिखा हुआ है। और यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे तो ऊपर में यहाँ पे आता है बिल और हमारा एड्रेस घर का। साथ में नीचे की ओर देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों सेफ्टी सिंबल्स है। तो थोड़ा सा हम जनरल नॉलेज भी अपना बढ़ा लेते हैं और देखते हैं कि सेफ्टी सिंबल्स क्या क्या चीज़ का है दोस्तों। तो जब भी हम कुछ भी सामान लेते हैं तो मोस्ट ऑफ टाइम हमारे जो कंटेनर या तो कार्डबोर्ड होता है उसमें बहुत सारे सेफ्टी सिंबल्स रहते हैं, बट हमको आइडिया नहीं होता क्या चीज़ का है। तो चलिए आइए जान लेते हैं पहले ये है क्या। तो यहाँ पे दोस्तों पहला सिंबल आप देख पा रहे हैं, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है और उसके ऊपर में दो वर्टिकल एरो दिया गया है अपवर्ड डायरेक्शन को इंडिकेट करते हुए। उसका मतलब होता है this way up. ये एरो ये इंडिकेट करता है कि बॉक्स को हमेशा ये जो ऊपर की साइड में ही रहना चाहिए, एरो जो हमेशा ऊपर की साइड में रहना चाहिए, तभी ये बॉक्स सीधा है। मतलब कि आप जब इसको ट्रांजिट करेंगे या तो कहीं पे आप इसको स्टोरेज करेंगे तो ये दोनों जो एरो है वो ऑलवेज ऊपर की डायरेक्शन में रहना चाहिए। इसी वे में इस बॉक्स को आपको रखना है। दूसरा सिंबल की बात करें तो यहाँ पे कुछ छाता का सिंबल है, ऊपर में यहाँ पे पानी का ड्रॉप्स है। उसका मतलब होता है कीप ड्राई, मतलब कि पानी से या तो ड्राई है या तो जहाँ पे सीपेज वगैरह होता है वो एरिया में इस बॉक्स को आपको नहीं रखना है, इस बॉक्स को आपको ड्राई रखना है, यानी कि पानी या तो लिक्विड चीज से आपको इस चीज को बचाना है। तीसरा सिंबल की दोस्तों अगर बात करें तो टूटा हुआ ग्लास रहता है। ग्लास का मतलब होता है फ्रेजाइल मटेरियल, जो यहाँ पे बॉक्स में हमने पहले भी देखा था फ्रेजाइल मतलब कि नाजुक ऐसा लिखा होता है। जब भी कुछ ऐसा नाजुक चीज होता है जो टूट जाने का खतरा होता है वो सब चीज में जैसा टूटा हुआ ग्लास का सिंबल होता है उसका मतलब होता है फ्रेजाइल मटेरियल। तो दोस्तों चौथा वाला जो सिंबल है वो आपका होमवर्क है। ये एरो क्या चीज का है वो मुझे आप Comment बॉक्स में बताइए। ये है हमारा क्वेश्चन 1, ये लूप का सिंबल है, रिसाइकल का सिंबल है, रिपीट का सिंबल है, क्या चीज का सिंबल है वो मुझे आप Comment बॉक्स में बताएगा। पांचवा सिंबल जो दोस्तों है वो है WEEE symbol. ये दोस्तों क्या इंडिकेट करता है? ये इंडिकेट करता है इस पैकेज में कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है। जब भी आप इलेक्ट्रिकल या तो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम लेते हैं तो ये सिंबल ऑलवेज रहता है, क्योंकि जब मशीनें खराब हो जाता है या आपको डिस्पोज करना है तो आप अपने घर की डस्टबिन में इस इलेक्ट्रॉनिक्स चीज को डिस्पोज नहीं कर सकते। तो ये वाला सिंबल जो है WEEE symbol है। ये छठा सिंबल की बात करें तो यहाँ पे एक फुट का सिंबल है और नीचे में यहाँ पे ब्रेक का साइन है और यहाँ पे क्रॉस लिखा हुआ, उसका मतलब है do not step in, मतलब इसके ऊपर आपको चलना नहीं है।
उसका मतलब ये होता है। सातवां सिंबल यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक बॉक्स है, बॉक्स के दोनों साइड में वर्टिकल लाइन है और वर्टिकल लाइन के दोनों साइड में यहाँ पे एरो दिया गया है और यहाँ पे क्रॉस का बड़ा सा सिंबल दिया गया है। तो ये जो सिंबल है वो है do not clamp as indicate, आपको इस तरीके से क्लैंप इस चीज को नहीं करना है। आठवां सिंबल दोस्तों दिया गया है do not flip का, यानी कि जब भी कुछ आपका सिलेंड्रिकल टाइप मटेरियल होता है, जैसे कि गैस सिलेंडर होता है और एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना हो, हम नॉर्मली उसको रोल करके लेके चले जाते हैं, और अगर बॉक्स टाइप का होता है तो फ्लिप करके, मतलब कि पलटी मार मार के लेके जाते हैं। तो ये जो आठवां सिंबल है यही इंडिकेट करना है कि आपको फ्लिप करके यानी कि पलटी मार मार के इस चीज को आगे ट्रांसफर नहीं करना है। नौवां नंबर यानी कि नाइन्थ नंबर का जो सिंबल है वो इंडिकेट करता है स्टैकिंग हाइट का, मतलब कि यही चीज का आइडेंटिकल बॉक्स अगर आपके पास होगा तो कितने बॉक्सेस का स्टैक आप कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पे जो नंबर लिखा रहता है वो हाईएस्ट नंबर का बॉक्स रहता है जितना आप स्टैक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे 3 लिखा हुआ है, उसका मतलब कि यही बॉक्स को एक के ऊपर एक ऐसे 3 बॉक्स को रख सकते हैं, चौथा बॉक्स इसके ऊपर आपको नहीं रखना है। 10वां सिंबल यानी कि 10th symbol का अगर बात करें तो यहाँ पे 45 डिग्री का एंगल है, तो ये क्या चीज का सिंबल है वो भी आपका होमवर्क है, वो मुझे आप Comment करके बताइए। मे भी ये 45 डिग्री सरफेस में रह सकता है या तो 45 डिग्री करके आपको इसको घसीटते हुए लेके जाना है, क्या चीज का सिंबल है ये मुझे Comment बॉक्स में बताइएगा। तो दोस्तों यहाँ पे होमवर्क में आपके पास 2 क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है फोर्थ सिंबल एंड दूसरा क्वेश्चन है 10th symbol. तो ये दोनों सिंबल क्या चीज का है वो मुझे Comment बॉक्स में जरूर बताइए। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों नीचे की साइड में, तो यहाँ पे जैसे बताया था नाजुक यहाँ पे लिखा हुआ है और उसके नीचे की ओर में अगर बात करें तो यहाँ पे कुछ उसका स्पेसिफिकेशन है। तो स्पेसिफिकेशन की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको मिल जाता है इंपोर्टेड बाय, मतलब किसने इसको इंपोर्ट किया हुआ, तो फ्लिपकार्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ये इसका इंपोर्टर है। डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे बताया गया अगस्त 2020। कॉमन नेम है, यहाँ पे वॉल्यूम है 6 kg का, जितने केजी का मशीन लेंगे उतना केजी का वॉल्यूम यहाँ पे आपको मिलेगा। पावर वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं, 420 वोल्ट यहाँ पे लिखा हुआ, तो ये 420 वोल्टेज जो है यहाँ पे थोड़ा हमको कंफ्लिक्ट मिलता है, क्योंकि जब वेबसाइट के प्रोडक्ट के स्पेसिफिकेशन में देखेंगे तो इस प्रोडक्ट का जो वोल्टेज है वो शायद 250 समथिंग यहाँ पे दिया गया है, बट यहाँ पे एक्चुअल प्रोडक्ट का जो वोल्टेज है वो 420 वोल्ट है। I don't know why, but देखते हैं आगे। चलिए मॉडल नेम तो ठीक है छोड़ दीजिए, कलर हमारा ग्रे है, बॉक्स डायमेंशन छोड़ दीजिए, नेट वेट यहाँ पे 23 kg, तो एक बॉक्स का जो ये वेट है 23 kg का वजन है इसका, नेट क्वांटिटी 1 है। तो नीचे की अगर बात करें तो कंटेंट्स लिखा हुआ, मतलब कि इस बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलेगा। तो इस बॉक्स के अंदर हमको मिलेगा मेन यूनिट यानी कि main fully automatic washing machine एक मिलेगा, उसके साथ हमको मिलेगा यूजर मैनुअल, उसके साथ हमको मिलेगा एंटी रेट मैश, उसके साथ हमको मिलेगा इनलेट पाइप। तो 4 आइटम इस बॉक्स के अंदर हमको मिलने वाला है।
MRP दोस्तों यहाँ पे दिया गया है 14,999 रुपए का और हमको पड़ा है 6,800 अराउंड 50 रुपए का। कंप्लेंट के लिए यहाँ पे कुछ नंबर दिया गया है, उसको आगे बढ़ते हैं। सर्विस हेल्पलाइन नंबर और मेल आईडी भी है, तो कुछ भी आपको दिक्कत होता है तो आप इसको मेल भी कर सकते हैं। और अभी फिर से हम आ जाते हैं फ्रंट साइड में, तो फ्रंट साइड में भी सेम यहाँ पे MarQ कंपनी का लोगो है। तो दोस्तों Unboxing करने से पहले थोड़ा सेफ्टी प्रिकॉशन, जब भी आप सामान ऑनलाइन मंगवाते हैं और बॉक्स में आता है तो सबसे पहला आपका काम होता है इस बॉक्स को सैनिटाइज करना। तो सैंपल के लिए मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। तो इस बॉक्स को हमने पूरा सा सैनिटाइज कर दिया था, उसके बाद ही ओपन करना है। तो ये दोस्तों आप भी ऑलवेज ध्यान रखिएगा, जब भी ये बॉक्स मंगवाता है तो सैनिटाइज पहले जरूर करिएगा। और अगर आपके पास स्प्रे सैनिटाइजर नहीं है तो इस प्रोडक्ट को या तो इस बॉक्स को थोड़ी देर के लिए धूप में रख दीजिए, उसके बाद ही इस बॉक्स को ओपन करिएगा। तो चलिए आइए, अब समय आ गया इसको काटने का। तो हमारा जो स्पेशल वाला चाकू था वो तो मिल नहीं रहा था, तो नॉर्मल हम घर वाले चाकू से ही फिलहाल के लिए काट देते हैं इसको। तो चलिए ये हमारा कट गया, बॉक्स को हम कर देते हैं ओपन। उसके लिए प्लास्टिक को भी थोड़ा सा हम काट देते हैं। चलिए प्लास्टिक कट गया, बॉक्स को ओपन करते हैं। ऊपर में भी यहाँ पे देखिए फ्रेजाइल का यहाँ पे फिर से एक बार लोगो आपको मिल जाता है और this side up का भी देखिए यहाँ पे सिंबल मिल जाता है। चलिए बॉक्स को ओपन करने के साथ ही हमको यहाँ पे सामने दिखाई देता है एंटी रेट मैश। तो ये सबसे पहला हमारा प्रोडक्ट है जो कि 4 आइटम मिलने वाला था, उसमें से पहला एंटी रेट मैश जो हमको यहाँ पे ऊपर में दिखाई देता है। चलिए इसको थोड़ा सा हम साइड कर देते हैं फिलहाल के लिए। चलिए थर्मोकोल प्लेट है, थर्मोकोल प्लेट को भी हम थोड़ा सा साइड कर देते हैं। जैसे ही साइड करते हैं तो हमको यहाँ पे दिखाई देता है सुंदर सा washing machine का टॉप व्यू। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं थोड़ा सा हल्का सा ट्रांसपेरेंट ग्लास भी यहाँ पे फाइबर दिया गया है। ऊपर में यहाँ पे लेफ्ट साइड बॉटम में यहाँ पे MarQ कंपनी का लोगो है, नीचे इनोवस प्लस एंड then जितना केजी का मशीन होगा, जिससे मेरा 6 kg का, तो यहाँ पे आपका वॉल्यूम लिखा रहेगा 6 kg का। राइट साइड में देखेंगे तो राइट साइड में दोस्तों यहाँ पे हमको मिलता है कंट्रोल पैनल, जिसमें यहाँ पे कुछ कितना डिटर्जेंट डालना है, कितना वाटर लेवल के अगेंस्ट में, वाटर लेवल क्या है, प्रोग्राम क्या है, यहाँ पे LED display दिख जाता है, स्टार्ट और पॉज का बटन दिख जाता है और पावर ऑन ऑफ का बटन दिख जाता है। ऊपर की साइड में दोस्तों बात करें तो पानी इनलेट का यहाँ पे फिटिंग के लिए दिया गया है और साथ में ऊपर का जो ब्लू कलर का दिख रहा है वो हमारा छोटा सा फिल्टर है कि आपका गंदा पानी है आप यूज करते हैं तो ये जो फिल्टर होकर पानी जाएगा। राइट साइड में दोस्तों यहाँ पे हमको मिलता है cleaning and fixing the filter, यानी कि इसके मशीन के अंदर जो लिंट फिल्टर होता है तो लिंट अगर आपका जमा हो जाता है तो उसको एवरी वॉश के बाद आपको क्लीन करना होता है। तो इसको आप कैसे निकाल सकते हैं उसका स्टेप्स यहाँ पे लिखा गया है।
ट्रांसपेरेंट बॉक्स में यहाँ पे देखें तो नोटिस यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि वॉश करते समय क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, वही सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो चलिए बॉक्स को भी हटा देते हैं दोस्तों। तो बॉक्स दोस्तों यहाँ पे हट गया और सुंदर सा मशीन यहाँ पे हमको दिखने लगा है। और यहाँ पे फ्रंट साइड में देखेंगे तो MarQ कंपनी का फिर से बड़ा सा लोगो है MarQ by Flipkart का। नीचे यहाँ पे इनोवस प्लस का यहाँ पे उसका जो मॉडल नंबर या तो होगा जो भी वो यहाँ पे लिखा है, 6 kg fully automatic top loaded washing machine. यहाँ पे दोस्तों उसको कुछ फीचर्स दिया गया है, जैसे कि डायमंड ड्रम डिजाइन, मतलब कि ड्रम का जो डिजाइन है वो डायमंड टाइप का है। यहाँ पे नीचे की ओर लिखा हुआ है 8 वॉश प्रोग्राम, मतलब 8 वॉश प्रोग्राम इसमें इंस्टॉल्ड है। नीचे की बात करेंगे तो यहाँ पे ट्यूब क्लीन लिखा हुआ है, मतलब इसमें एक प्रोग्राम वो भी है जो कि ट्यूब को क्लीन करता है। उसके नीचे में और बात करें तो पावरफुल मोटर, और नीचे के यहाँ पे दिखा गया था एक्सप्रेस वॉश मोड भी यहाँ पे दिया गया कि आपका कपड़े को अगर जल्दी धुलना है तो आप एक्सप्रेस वॉश, यानी कि इस मशीन में 19 मिनट का ही ड्यूरेशन है, तो एक्सप्रेस वॉश आप 19 मिनट में आपका कपड़ा का वॉश कर सकता है। पीछे की साइड में देखें दोस्तों तो यहाँ पे पावर कनेक्शन के लिए केबल यहाँ पे निकला हुआ मशीन से, और पीछे की साइड में यहाँ पे देखिए MarQ कंपनी का फिर से एक लोगो आपको मिल जाएगा और नीचे में यहाँ पे कुछ डिटेल लिखा हुआ है। स्टिकर के पास दोस्तों अगर जूम करेंगे तो यहाँ पे आपको MarQ by Flipkart कंपनी का लोगो मिल जाएगा। उसके नीचे में automatic washing machine है, उसके नीचे में यहाँ पर रेटेड फ्रीक्वेंसी लिखा हुआ है, rated power and water protection something कुछ यहाँ पे डिटेल लिखा हुआ है, मॉडल लिखा हुआ है, वोल्टेज लिखा हुआ है और कैपेसिटी लिखा हुआ है। उस सारा डाटा के नीचे यहाँ पे आपको मिल जाता है इलेक्ट्रिकल सर्किट, जो कि आपको ट्रबल शूटिंग के लिए काम आएगी। तो यहाँ पर भी रेटेड पावर जो है वो 420 वोल्टेज का है। तो राइट साइड में दोस्तों अगर बात करें तो राइट साइड में यहाँ पे ड्रेन पाइप जो कि ऊपर में उठाया हुआ है और फिक्स करके रखा हुआ है, और पूरा मशीन जो है प्लास्टिक पॉलीथीन से पैक है। तो चलिए कंट्रोल पैनल को मैं थोड़ा फिर से जूम करके दिखा देता हूँ दोस्तों। जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया गया था वाटर लेवल है, डिटर्जेंट है, तो यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8, मतलब 8 लीटर तक वाटर आप इसमें फिल कर सकते हैं। तो उसके अगेंस्ट में आपको कितना डिटर्जेंट डालना है वो यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ कि 1 से 2 अगर आपका वाटर लेवल है तो आपको यहाँ पे हाफ टी स्पून जब डिटर्जेंट पाउडर डालना है, 3 से 4 है तो आपको फुल स्पून डालना है, 5 to 6 है तो आपको 1.5 डालना है, एंड 7 to 8 है तो आपको 2 स्पून डिटर्जेंट डालना है। राइट साइड में यहाँ पे प्रोग्राम का बटन और नीचे में यहाँ पे डिले स्टार्ट का बटन भी मिल जाता है दोस्तों, कि आपको मशीन को प्रोग्राम आप सेट करके छोड़ दीजिए, डिले टाइम डाल दीजिए। जितना डिले टाइम डालेंगे उतना डिले टाइम के बाद आपका मशीन ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। वो डिले स्टार्ट का फैसिलिटी भी यहाँ पे आपको मिल जाता है, और वो दोनों बटन एक साथ दबाने से आपको चाइल्ड लॉक का फैसिलिटी भी मिल जाता है। साथ में यहाँ पर राइट साइड में बात करें तो स्टार्ट पॉज का बटन है और पावर बटन जो मैंने बताया था उसके ऊपर में दोस्तों यहाँ पे जो 8 मोड यहाँ पे दिया गया वो 8 8 मोड का डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ कि पहला mode standard, second spin, third express wash, fourth heavy, fifth जो है जेंटल वॉश है, सिक्स्थ जो है सोक वॉश, 7 जो है वो एयर ड्राई एंड 8 है जो ट्यूब क्लीन है। और राइट साइड में यहाँ पे स्टेप्स यानी कि जो प्रोग्राम लिखा हुआ यानी कि वो स्टेप्स है कि आपका जो कपड़ा धुलता है टोटल 4 स्टेप में धुलता है। पहला soak, then wash, then rinse and spin.
तो नॉर्मल जब सोक ऑप्शन करेंगे यानी कि जो 6th वाला ऑप्शन अगर सिलेक्ट करेंगे तभी आपको AA operation यानी कि सोक वाला ऑपरेशन मिलेगा। बाकी सब में आपको मिलेगा BB, CC और DD, कोई भी मिल सकता है। अगर आप स्पिन करेंगे तो डायरेक्ट DD mode आपका चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर नोटिस की बात करें तो थोड़ा बहुत नोटिस यहाँ पे लिखा हुआ कि कपड़े के जेब में अगर कुछ पैसा या तो कुछ भी सामान रखा हो तो उसको आपको हटा लेना है, कपड़ा अच्छे से डालना है, इक्वली लोड को डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको, ड्रेन पाइप को नीचे करके ऑब्वियसली आपको ड्रेन में फिक्स करना है। और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ कि स्पिन करने के समय आपको हाथ अंदर नहीं डालना है। तो ऐसा ऐसा कुछ सेफ्टी फीचर यहाँ पे लिखा गया। After using please make sure pull out the plug, मतलब कि मशीन यूज कर लेंगे तो आपको पावर प्लग होगा उसको हटा देना है और मशीन को साफ वाफ करना है, और ज्यादा जिसमें फोम होगा वो वाला डिटर्जेंट को आपको यूज नहीं करना है। और अगर मशीन आपका ज्यादा वाइब्रेट होता है दोस्तों तो उसका कवर को खोल के कपड़े को थोड़ा सा आपको सजा देना है। वैसे इसमें अगर इम्बैलेंस होगा तब भी आपका एक अलार्म जनरेट होगा। अलार्म की बात मैं आगे मैं करूंगा, कौन कौन से यहाँ पे सेफ्टी फीचर भी दिया गया है। तो फिलहाल के लिए इतना ही कि अगर आपको अनबैलेंस हो जाता मशीन तो ढक्कन खोल के थोड़ा सा आपको इसको कपड़े को सेट भी कर लेना है। तो दोस्तों अभी समय आ गया है मशीन के टॉप प्लेट को ओपन करने का। तो टॉप प्लेट को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप दोस्तों देख पा रहे हैं transparent top plate cover open कर दिया। देखिए ट्रांसपेरेंसी भी थोड़ी सी आपको दिखाई देती है ग्रे कलर की। और हमको यहाँ पे मिल जाता है मशीन में एक थर्मोकोल। थर्मोकोल को साइड कर देते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे हमको दोस्तों दिखाई देता है डायमंड ड्रम। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों डायमंड हमको छोटा छोटा दिख रहा है, छोटा छोटा होल भी उसमें, और उसका जो शेप है वो हेक्सागोनल टाइप का जो है, जो कि यहाँ पे कुछ वॉशिंग या तो स्क्रबिंग इफेक्ट देता है, ऐसा करके कुछ लिखा हुआ है। और दोस्तों हमको यही पे बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ पे MarQ कंपनी का लोगो है और ये वाला हमको लग रहा है यूजर मैनुअल। हाँ, तो नीचे दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं ये है इंस्ट्रक्शन मैनुअल। तो फिलहाल के लिए साइड कर देते हैं। और दूसरा आइटम हमको मिलता है वो है हमारा वाटर पाइप। तो वाटर पाइप का फिटिंग दोस्तों देखिए अलग टाइप का है। तो चलिए आइए देखते हैं एक एक करके क्या क्या हमको सप्लीमेंट्री मिला हुआ था। और यहाँ पे दोस्तों ये देख पा रहे हैं ये हमारा लिंट कलेक्टर है, जो यहाँ पे ऊपर इंस्ट्रक्शन मेन्यू में लिखा हुआ था कि एवरी वॉश के बाद इसको आपको साफ कर लेना है। तो यही वो लिंट कलेक्टर है जिसको खोल के आपको साफ करना है। तो अंदर से तो बहुत सुंदर सा दिख रहा है। तो चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं कि और क्या क्या मिला हुआ था हम लोगों को। तो दोस्तों बॉक्स को ओपन करने के साथ ही हमको यहाँ पे पहला आइटम जो मिला था वो था एंटी रेट मैश। तो यही वाला जो एंटी रेट मैश है, तो यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं दो स्क्रू, यहाँ पे अप साइड का सिंबल भी है। और ये वाला जो एंटी रेट मैश है ये क्यों लगाना पड़ता है, क्योंकि मशीन जब बन के आता है तो ये मशीन नीचे की साइड में खोखला यानी कि कुछ नहीं होता। नीचे में आप देखेंगे तो डायरेक्ट आपको मोटर और उसका इलेक्ट्रिकल सप्लाई वगैरह दिखता है। तो ऑटोमेटिक मशीन क्या है, वो उसमें बहुत सारा तार रहता है, पीएलसी लॉजिक ये सब इसके अंदर रहता है, तो छोटा छोटा तार इसमें यूज होता है। तो जब आपका उंदर यानी कि रेट यानी कि माउस अगर आपका मशीन के अंदर चला जाएगा तो आपका जो इलेक्ट्रिकल तार होगा उसको काट देगा। तो वो मशीन के अंदर ना चला जाए उस चीज के लिए यहाँ पे एंटी रेट मैश देते हैं। दूसरा यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं वाटर होज यहाँ पे जो हमको मिला हुआ था, जो अलग टाइप का फिटिंग था। तो चलिए प्लास्टिक को हम खोल देते हैं उसको।
तो एक हाथ से मेरे मोबाइल पकड़ा हुआ है तो मैं फिलहाल थोड़ा सा टाइम लगेगा दोस्तों, सॉरी। चलिए, तो प्लास्टिक हमारा हट गया है और यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं ये वाला होज जो है 1 मीटर लेंथ का अप्रोक्सीमेट होज है, हाफ इंची का। ये वाला जो फिटिंग देख पा रहे हैं दोस्तों ये हमारा मशीन में लगेगा, ओरिंग के साथ है तो आपको लीकेज का भी कोई डर नहीं है, एक बार फिक्स कर देने में लीकेज बिल्कुल नहीं होगा। ये वाला मशीन के साइड में लगने वाला है और दूसरा साइड जो है दोस्तों है आपको नल या तो आपका जो टेप के साथ होगा कनेक्शन वहां पे लगेगा। ये वाला फिटिंग भी स्पेशल टाइप का है दोस्तों। ये वाला जो फिटिंग आप नल के साथ लगा दीजिए, देखिए 4 स्क्रू दिया गया है यहाँ पे, ये चारों के चारों स्क्रू आप नल में लगा दीजिए और फिर आप मशीन का जो पाइप है उसको फिक्स करेंगे तो ये वाला जो है लीकेज नहीं होगा आपका। तो बहुत ही सुंदर सा डिजाइन भी यहाँ पे दिया गया है वाटर कनेक्शन के लिए। और जो हमको एक मिला हुआ था मैनुअल, यूजर मैनुअल यानी कि इंस्ट्रक्शन मैनुअल, और उसके साथ हमको यहाँ पे दोस्तों 2 स्क्रू मिलता है, ये स्क्रू है और यहाँ पे एक पीछे की साइड में ये स्क्रू है। तो ये दोनों स्क्रू की मदद से हम एंटी रेट मैश जो है उसको फिक्स कर सकते हैं। नीचे का थर्मोकोल की बात करें दोस्तों, नीचे के थर्मोकोल में एक छोटा सा प्लास्टिक का कुछ बॉक्स है जो पता नहीं सपोर्ट के लिए होगा, उसका जरूरत नहीं है, इसको हम फिलहाल के लिए फेंक देते हैं, कोई जरूरत नहीं है इसका। तो दोस्तों अभी समय आ गया मशीन को पावर सप्लाई देने का। तो चलिए आइए जो इसका पिन है उसको हम थोड़ा सा प्लास्टिक हटा देते हैं और हम कर देते हैं इसको प्लग इन। तो चलिए प्लग इन हमने यहाँ पे कर दिया है। मशीन हमारा फिलहाल के लिए बंद है। तो चलिए मेन स्विच को ऑन कर देते हैं। मेन स्विच को ऑन करने के साथ यहाँ पे मशीन में फिलहाल कुछ नहीं होता है। चलिए ढक्कन खोल देते हैं, फिलहाल के लिए कुछ नहीं हुआ है। अब जैसे हम ऑन करते हैं तो देखिए यहाँ पे देखिए 2 लाइन आ गया है और अंदर में यहाँ पे देखिए सुंदर सा ब्लू कलर का एलईडी लाइट भी यहाँ पे जल गया। ये जो ब्लू कलर का एलईडी लाइट जब ये डायमंड ड्रम में पड़ता है तो बहुत ही सुंदर सा दोस्तों दिखता है। तो चलिए ढक्कन को लिड कवर को लगा देते हैं। वाटर लेवल वाला बटन प्रेस करने से दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले में देख पा रहे हैं 1 लीटर, 2 लीटर, 3 लीटर ऐसा करके 8 लीटर तक आता है। तो दोस्तों जितने कपड़े हैं उसके हिसाब से आप पानी की क्वांटिटी को सेट कर सकते हैं, यानी कि कम कपड़े हैं और 4 ही लीटर में आपको कपड़ा धोना तो 4 लीटर सेट करके आप इसको चालू कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे देख पा रहे हैं ये वाला हमारा है प्रोग्राम। तो यहाँ पे 1 2 देखिए ये आएगा अप टू 8 तक, जैसे कि बोला गया कि वॉशेबल प्रोग्राम 8 है। तो देखिए 8 के बाद फिर से 1 से चालू हो जाता है। और यहाँ पे तीसरा बटन मिलता है स्टार्ट और पॉज का, जो कि स्टार्ट करने से मशीन जो हमारा स्टार्ट हो जाएगा, ऑफ करने से ऑफ हो गया और अंदर का एलईडी लाइट भी बंद हो गया। चलिए मेन स्विच को भी ऑफ कर देते हैं और प्लग आउट कर देते हैं। तो दोस्तों चलिए अभी थोड़ा मशीन को ऑन करके देख लेते हैं कैसे प्रोग्राम सेट कर सकते हैं हम लोग और क्या क्या प्रोग्राम होता है। फिर से एक बार मैं बता देता हूँ आपको दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पावर कनेक्शन हमारा ऑलरेडी हो गया है, मैंने प्लग इन करके रखा हुआ, स्विच ऑन करना बाकी है तो स्विच ऑन भी कर दिया है। नीचे में पानी का कनेक्शन भी हो गया है, लेकिन टैप को ऑन करना बाकी है। तो चलिए टैप को भी ऑन कर देते हैं। तो नल हमारा यहाँ पे ऑन हो गया है। ढक्कन खोल के देख लेते हैं फिर से एक बार डायमंड ड्रम। तो देखिए सुंदर सा डायमंड ड्रम और अंदर का डिजाइन बहुत ही सुंदर है। और यहाँ पे देखिए बहुत ही फ्लेक्सिबल है। देखिए चलिए फिर हम कंट्रोल पैनल, यहाँ पे कंट्रोल पैनल में से पावर ऑन ऑफ का बटन को प्रेस कर देते हैं एक बार। तो चलिए पावर जैसे ही ऑन करते हैं तो देखिए ब्लू कलर का एलईडी लाइट जैसे जलता है वैसे ऑलरेडी चालू हो गया। लेकिन दो एलईडी अगर होता तो शायद ये और ज़्यादा सुंदर दिखता, लेकिन ठीक है, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो डिस्प्ले में भी देखिए यहाँ पे डैश डैश करके लिखा आ रहा है फिलहाल के लिए। तो प्रोग्राम की अगर बात करें, देखिए 1 नंबर स्टैंडर्ड, 2 स्पिन, ये जो प्रोग्राम मैंने बताया था वही सब आठों प्रोग्राम यहाँ पे लिखा हुआ है। तो एक बार प्रोग्राम का बटन दबाने से यहाँ पे देखिए 1 आ गया, मतलब कि स्टैंडर्ड प्रोग्राम में सेट हो गया है। वाटर की बात करें तो वाटर लेवल में सेम यहाँ पे अभी डैश है, फिर से एक बार दबाएंगे तो देखिए जितना लीटर पानी से आप कपड़ा धोना चाहते हैं उतना लीटर को आप वहां पे इनपुट कर दीजिए, जैसे 4 5 6 7 8 9। और ये मैंने चित्र भी दिखाया था आपको, फिर से एक बार जूम करके दिखा देता हूँ दोस्तों। वाटर लेवल के लेफ्ट साइड में डिटर्जेंट यहाँ पे लिखा हुआ, उसका मतलब होता है कितना वाटर लेवल में कितना डिटर्जेंट आपको इसमें डालना है। कम पानी का लेवल रहेगा तो कम डिटर्जेंट डालना है, ज्यादा पानी का लेवल तो ज्यादा, जैसे 4 लेवल है। दूसरा बटन बात करें तो प्रोग्राम जैसे हमने 01 करके रखा था तो 01 है, जैसे ही ऑन करते हैं तो देखिए 44 और BB लिखा था। 44 मतलब होता है 44 मिनट का साइकिल है ये पहला, यानी कि स्टैंडर्ड प्रोग्राम, और BB का मतलब होता है वॉश, जो यहाँ पे राइट साइड में यहाँ पे AABBCCDD लिखा हुआ था वो। दूसरा मोड की बात करें तो दोस्तों स्पिन है, तो स्पिन यहाँ पे देख पा रहे हैं 9 लिखा रहा है, 9 एंड DD। 9 मतलब होता है 9 मिनट का ये प्रोग्राम है और DD का मतलब होता है डायरेक्ट ये स्पिन होगा। प्लस स्टॉप कर देते हैं और फिर से एक बार 3 करते हैं तो देखिए 3 करने के साथ ही यहाँ पे देखिए 19 मिनट लिखा आता है। तो 3 जो नंबर है वो हमारा एक्सप्रेस वॉश का है। तो जैसे मैंने बताया था 19 मिनट में एक्सप्रेस वॉश होगा और जो स्टेप्स रहेगा BBCCDD। फिर से स्टॉप कर देते हैं और हम करते हैं अभी फिलहाल के लिए प्रोग्राम नंबर 4। तो 4 नंबर प्रोग्राम करने के साथ यानी कि हैवी कपड़ा अगर आपका हैवी डस्ट है उसमें तो 53 मिनट का प्रोग्राम है, 53 मिनट के अंदर वॉश होगा। 5 नंबर की बात करें तो 5 नंबर जो जेंटल का है, तो जेंटल वॉश अगर आपको करना है तो उसके लिए 30 मिनट लगेगा। अभी करते हैं बात 6 नंबर की, तो 6 नंबर जो है वो सोक के लिए है। तो यहाँ पे जैसे ही 6 नंबर करते हैं तो यहाँ पे आ जाता है 59 मिनट, मतलब ऑलमोस्ट 1 घंटे का ये प्रोग्राम है, सोकिंग प्रोग्राम। 7 नंबर की बात करें तो एयर ड्राई का है। बाहर में अगर बारिश ज्यादा है और आपको कपड़ा यहाँ मशीन के अंदर ही सुखाना है तो एयर ड्राई का यहाँ पे फैसिलिटी मिलता है। वो 30 मिनट का साइकिल है दोस्तों, 30 मिनट में आपका कपड़ा जो पूरा ड्राई हो जाएगा। 8 नंबर का और लास्ट वाला प्रोग्राम जो है ट्यूब क्लीन का है। तो ट्यूब क्लीन का जो प्रोग्राम है वो हमारा है 18 मिनट का। तो जो मशीन का जो ट्यूब्स होगा उसके आसपास में अगर कचरा जम जाता है तो हाई प्रेशर से रोटेट होता है और पानी का स्प्रे करके ये पूरा का पूरा ट्यूब को क्लीन कर देता है। तो फिर से यहाँ पे आ जाते हैं पहले उसमें जो कि है 44 मिनट का। जैसे हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे देखिए पानी यहाँ पे आना चालू हो गया और यहाँ पे लिखा बीबी, बीबी का मतलब होता है वॉश। तो ये जैसे मैंने बताया था शोक का है, बी वॉश का है, सी रिंस एंड DD है स्पिन। तो डबल है तभी काम करेगा जब हमारा सोकिंग प्रोग्राम किया हुआ है। BBCCDD ये हमारा चलता रहेगा अगर स्पिन या तो ट्यूब क्लीन या तो एयर ड्राई नहीं किया हुआ है तो। चलिए स्टॉप कर देते हैं और मशीन को कर देते हैं बंद।
तो दोस्तों अभी बात करते हैं चाइल्ड लॉक की। तो वाटर लेवल एंड प्रोग्राम का बटन दोनों एक साथ दबाने से चाइल्ड लॉक हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने प्रेस किया एक साथ तो यहाँ पे CL लिखा गया। CL का मतलब होता है चाइल्ड लॉक, मतलब अभी आपका जो ये पैनल है उसका कोई भी बटन जो है वो काम नहीं करेगा। और उसके साथ ही दोस्तों मैं अलार्म की अगर बात कर देता हूँ तो सेफ्टी फीचर के यहाँ पे अलार्म दिया जाता है। तो इसमें से एक अलार्म है कि अगर आपका चाइल्ड लॉक ऑन है और अगर किसी ने ओपन कर दिया उसके टॉप लीड कवर को, तो यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे E6 यहाँ पे देखिए ब्लिंक करता है और मशीन जो हमारा बंद हो जाता है। तो E6 को जो कोड है वो हमारा है चाइल्ड लॉक अलार्म की, अगर चाइल्ड लॉक ऑन है और तब भी यहाँ पे ऊपर का लीड जो है ओपन हो गया है। तो यहाँ पे बहुत सारा फेलियर अलार्म है, वो अलार्म देखिए स्क्रीन पे अभी आप देख पा रहे हैं जो E0 से लेके E8 तक है। E0 दोस्तों जो है वाटर लेवल सेंसर अगर काम नहीं करेगा तो E0 यहाँ पे आएगा। E1 आएगा जब आपका पानी का कनेक्शन किया हुआ है बट पानी का नल बंद है, या तो फिर आपका फिल्टर चोक हो गया, पानी नहीं जा रहा, तो पानी जब मशीन में नहीं जाएगा तब E1 आएगा अलार्म। वाटर ड्रेनेज अगर नहीं हो पाएगा तो E2 alarm आएगा। लीड कवर अगर ओपन हो जाएगा तो E3 alarm आएगा। अनबैलेंस होगा तो E4 आएगा। तो अनबैलेंस होगा तब भी हमारा जो अलार्म जो है वो दे देगा हमको। डिले स्टार्ट के लिए E5 है। चाइल्ड लॉक जैसे मैंने आपको बताया E6 जो अभी यहाँ पे ब्लिंक हुआ था। E8 जो ओवरफ्लो अलार्म है, पानी का ड्रेनेज अगर नहीं हो पाता ऑटोमेटिकली ओवरफ्लो हो जाता तो E8 alarm आके मशीन जो है आवाज करने लगेगा और बंद हो जाएगा। और इस अलार्म को रीसेट करने के लिए दोस्तों आपको स्टार्ट पॉज बटन या तो फिर ऑन ऑफ बटन को दबाने से ये अलार्म जो है रीसेट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए CL तो यही है, तो उसको जैसे ही चाइल्ड लॉक को हटाना है तो फिर से आपको दोनों बटन एक साथ दबाएंगे। अभी देखिए कुछ भी मैं प्रेस कर रहा हूँ तो ये काम नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि अभी चाइल्ड लॉक एनेबल है। तो फिर से इसको हटाने के लिए दोनों बटन को एक साथ फिर से प्रेस कर देना है। दोनों बटन को एक साथ प्रेस करने से ये वाला चाइल्ड लॉक हट जाएगा। मशीन के मटेरियल की दोस्तों अगर बात करें तो मशीन का जो बाहर का बॉक्स जो है वो है पॉलीप्रोपिलीन यानी कि PP plastic का बना हुआ, जो कि थर्मोप्लास्टिक है, बहुत ही हार्ड प्लास्टिक है। और इसका अंदर का जो ये देख पा रहे हैं आपका डायमंड ड्रम, तो आप देख ही पा रहे हैं डायमंड ड्रम हमारा स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है दोस्तों। तो देखिए मशीन को ऑन करके मैंने दिखा दिया है दोस्तों, मशीन हमारा चल रहा है। जब ये मशीन वॉश करता है तब आप ऊपर का लीड कवर ओपन करेंगे तो अगर चाइल्ड लॉक नहीं है तो यहाँ पे कोई अलार्म नहीं होगा, मशीन बंद नहीं होगा। लेकिन जब स्पिनिंग कर रहे होते हैं तब आपको ऊपर के लीड कवर को ओपन नहीं करना है। जैसे ही ओपन करेंगे मशीन ऑटोमेटिकली तुरंत से स्टॉप हो जाएगा और ब्रेक लग जाएगी, ड्रम आपका वहीं का वहीं रुक जाएगा। तो यहाँ पर पानी की क्वालिटी तो देख ही रहे आप, देखिए पूरा गंदा सा पानी हो गया, साफ पानी हमने भरा हुआ था। तो कपड़े वॉशिंग की जो इसका क्वालिटी है बहुत अच्छी है और सुंदर सा कपड़ा आपको वॉश करके दे देगा 44 मिनट में, अगर आपका स्टैंडर्ड साइकिल टाइम सिलेक्ट किया हुआ है तो।
तो दोस्तों अभी बात करते हैं इस मशीन के रेटिंग की दोस्तों। तो इजी टू यूज के लिए हम इसको देंगे 10 आउट ऑफ 10, क्योंकि बहुत ही इजी ऑपरेशन है। पानी का लेवल सिलेक्ट करो, प्रोग्राम सिलेक्ट करो, then machine start. तो इजी टू यूज के लिए हम देंगे 10 आउट ऑफ 10। वेट की बात करें तो वेट कंपेरेटिवली थोड़ा सा कम है, तो वेट के लिए हम इसको देंगे 9 आउट ऑफ 10। डिजाइन की बात करें तो बहुत सुंदर सा डिजाइन है, डिजाइन के लिए हम इसको देंगे 10 आउट ऑफ 10। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी फिलहाल तो शानदार है, मटेरियल का क्वालिटी बहुत ही शानदार है, क्वालिटी के लिए हम इसको देंगे 9 out of 10। Value for money की अगर बात करें दोस्तों तो 6850 रुपए में आपको फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन और कहीं मिलने वाला नहीं है, तो वैल्यू फॉर मनी के लिए हम इसको देंगे 10 आउट ऑफ 10। तो ओवरऑल रेटिंग की बात करें तो फिलहाल पूरा सेटिस्फाई हूँ, लेकिन देखते हैं लाइफ लॉन्ग कितना चलेगा ये। अगर 3-4 साल भी चल गया तो वेल एंड गुड। तो ओवरऑल रेटिंग हम इसको देंगे 9 आउट ऑफ 10। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, Comment कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही था। ऐसे ही मजेदार और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल Technical King को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।